हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड में हम लोग सीखने वाले हैं सी एस एस के अदर सिलेक्टर, जिसमें मैं आधे सिलेक्टर अभी कवर करने वाला हूँ। तो जैसे हम लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा था क्लास सिलेक्टर, उसी तरीके से बहुत सारे सिलेक्टर और भी सी एस एस के अंदर आते हैं जो आपको पता होना चाहिए। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको मुझे Instagram पे ज़रूर ज़रूर फॉलो करना है। क्यों? क्योंकि मैं वहाँ पे software development के रिलेटेड एक्स्ट्रा कंटेंट पोस्ट करता रहता हूँ जो आपको ज़रूर ज़रूर हेल्प करेगा। ठीक है फ्रेंड, उसी तरीके से अगर आपने पिछले एपिसोड नहीं देखे तो आपको ज़रूर ज़रूर देखना है। अगर आपको HTML नहीं आता है तो आपको देखना है पार्ट वन से, अगर आपको सी एस एस नहीं आता है तो आपको डायरेक्टली देखना है पार्ट ट्वेंटी थ्री से। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, what is selector? तो सिलेक्टर क्या है? तो जैसे हम लोग एच वन के ऊपर, पी टैग के ऊपर और पिछले एपिसोड में जो हम लोगों ने देखा था क्लास, जिसके ऊपर हम लोग सिंपली क्या करते हैं तो हमारा सी एस एस अप्लाई करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, सिलेक्टर। तो उसमें बहुत सारे टाइप है। तो इस एपिसोड में मैं आपको सिखाने वाला हूँ छः टाइप, और जो बाकी बचेंगे वो हम लोग आगे के एपिसोड में मैं आपको सिखाऊँगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपल HTML tag जैसे हम लोग एच वन के ऊपर डायरेक्टली अप्लाई कर रहे थे या फिर पैराग्राफ टैग के ऊपर डायरेक्टली अप्लाई कर रहे थे, तो वो सिंपल सिलेक्टर हो गया। उसी तरीके से पिछले एपिसोड में हम लोगों ने देखा क्लास सिलेक्टर, अभी बचा क्या आईडी और यूनिवर्सल फिर ग्रुपिंग और कॉम्बिनेटर कॉम्बिनेटर जो हम लोग इस एपिसोड में देखने वाले। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, विजुअल स्टूडियो Code के अंदर आ गए, तो इसके अंदर मैंने ऑलरेडी फाइल बना के रखी है C S S part twenty nine dot H T M L. तो अभी हम लोग चलो स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको स्टार्टिंग से भी बता देता हूँ। सबसे पहले क्या आता है तो वो सिंपल सिलेक्टर, जिसके अंदर हम लोग डायरेक्टली टैग के ऊपर हम लोग क्या अप्लाई करते हैं, सी एस एस अप्लाई करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी मैं क्या करता हूँ, डायरेक्टली एच वन के ऊपर सी एस एस अप्लाई करता हूँ। तो सबसे पहले बैकग्राउंड कलर मैं अप्लाई कर देता हूँ एस एफ एफ एफ, और यहाँ से मैं कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ थोड़ा दिस टाइप, और कलर उसका रख देता हूँ मैं पूरा ब्लैक, और उसके अंदर पैडिंग डाल देता हूँ टेन परसेंटेज। सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स अभी क्या किया मैंने, एच वन के ऊपर डायरेक्टली सी एस एस अप्लाई किया। ठीक है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, सिंपल सिलेक्टर। तो इसको राइट क्लिक करो, अभी रन करके देखते हैं आउटपुट के अंदर। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो आउटपुट। मैं अभी जो ब्राउज़र है वो कुछ ज़्यादा ही जूम है, ठीक है फ्रेंड्स, तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा बड़ा दिखा रहा है। तो मैं अभी फ़िलहाल क्या करता हूँ, जो पैडिंग है वो कम कर देता हूँ फाइव परसेंट। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो एच वन के ऊपर सी एस एस अप्लाई हो गया। तो फ्रेंड्स इसको क्या बोलते हैं हम लोग, सिंपल सिलेक्टर, ठीक है फ्रेंड्स। उसी तरीके से अगर आप पी के ऊपर भी डायरेक्ट अप्लाई करोगे तो ये सिंपल सिलेक्टर के अंदर ही आता है, ठीक है फ्रेंड्स। डायरेक्टली हम लोग टैग का नाम लिख के उसके ऊपर सी एस एस अप्लाई करते हैं, उसको बोलते हैं सिंपल सिलेक्टर। उसके बाद आता है तो क्लास सिलेक्टर, जिसके अंदर हम लोग क्लास बनाते थे, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं क्लास का नाम लिख देता हूँ ग्रीन कलर। तो फ्रेंड्स ये ऑलरेडी हम लोग पिछले एपिसोड में देख ही चुके हैं, ठीक है। तो फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। तो क्लास कैसे बनाते हैं हम लोग, डॉट उसके बाद क्लास का नाम, ठीक है फ्रेंड्स। तो आपको क्लास का नाम जो भी रखना हो आप रख सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंपल पी टैग ले लेता हूँ, welcome to my channel, save करते हैं। तो हम लोग क्लास कैसे अप्लाई करते हैं, यूजिंग क्लास एट्रीब्यूट, जो हम लोगों ने पिछले एपिसोड में देखा था। अगर आपने पिछला एपिसोड नहीं देखा है तो वो आपको ज़रूर ज़रूर देखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अंदर आपको क्लास का नाम सिंपली पास कर देना है। सेव करते हैं, रन करते हैं, तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैंने क्या लिखा है यहाँ पे बैकग्राउंड कलर, लेकिन मुझे चाहिए कलर, तो मैं बैकग्राउंड निकाल देता हूँ। तो ग्रीन कलर आ गया, इसको मैं जूम कर देता हूँ, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट सिलेक्टर क्या है, तो आईडी सिलेक्टर, ठीक है। तो आईडी सिलेक्टर के लिए मैं अभी फ़िलहाल एच टू टैग ले लेता हूँ, इसके अंदर मैं लिख देता हूँ C S S tutorials, save करते हैं। और इसके अंदर मैं अभी देखो क्या करता हूँ, इसको एक आईडी दे देता हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। ये आईडी का जो है उसके अंदर मैं आईडी के अंदर आप कुछ भी एक यूनिक वैल्यू दे सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे हम लोग क्लास के अंदर एक वैल्यू देते हैं, उसी तरीके से आईडी के अंदर भी आप कुछ यूनिक पार्ट दे सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो आईडी के ऊपर अभी मुझे क्या करना है, तो एच टू के ऊपर सी एस एस अप्लाई करना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसके अंदर हम लोग दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो डायरेक्ट हम लोग एच टू के ऊपर इसके अंदर हम लोग डायरेक्टली सी एस एस अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। उसी तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको एज अ आईडी को सिलेक्ट करके भी इसके ऊपर हम लोग सी एस एस अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो एच टू के ऊपर अप्लाई करोगे तो इस अभी फिर से क्या हो जाएगा, सिंपल सिलेक्टर, जो हम लोग को अभी नहीं करना है, ठीक है फ्रेंड्स। अभी क्या करना है आपको, आईडी के ऊपर करना है, तो सिंपल आईडी को कॉपी करो और सेम टू सेम आईडी यहाँ पे लिखना है। लेकिन यहाँ का आईडी का रूल्स क्या है, तो आपको क्या याद रखना है, यहाँ पे हैश, तो फ्रेंड्स आपको सिंपली क्या यूज़ करना है यहाँ पे हैश। ठीक है फ्रेंड्स, तो जहाँ पे भी आपकी आईडी होगी और उस आईडी पे आपको सी एस एस अप्लाई करना है तो सिंपली आपको क्या यूज़ करना है, हैश। अगर क्लास होगा तो क्लास को कैसे करेंगे हम लोग, यूजिंग डॉट। ठीक है फ्रेंड्स, बस इतना ही डिफरेंस है। इसको सेव करते हैं और इसको हम लोग रन करके देखते हैं। तो एच टू के ऊपर कलर क्या अप्लाई होना जाना चाहिए, तो रेड। सेव करते हैं, रन करते हैं तो आउटपुट में आ गया। तो आप देख सकते हो एच टू के ऊपर रेड कलर अप्लाई हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स क्लास और आईडी के बीच में डिफरेंस ऐसा है कि हम लोग क्लास के अंदर यहाँ पे मल्टीपल क्लास अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, जैसे हम लोगों ने लास्ट एपिसोड में देखा था। लेकिन हर एक जो टैग होता है उसके अंदर जो आईडी होती है उसके अंदर हम लोग एक ही आईडी दे सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो वो पूरे पेज के अंदर यूनिक होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसे कई सिचुएशन होते हैं जहाँ पे हम लोग को डायरेक्टली आईडी के ऊपर हम लोग को सी एस एस अप्लाई करना होता है, तो उस केस में हम लोग क्या यूज़ कर सकते हैं, तो आईडी सिलेक्टर, जिसके अंदर आप डायरेक्टली आईडी लिखो और उसको हैश आपको स्टार्टिंग से लिखना है, बस इतना आपको याद रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, उसी तरीके से अभी नेक्स्ट है universal selector, that is star. ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे लिखना है स्टार और करली ब्रैकेट ओपन क्लोज करो और उसके अंदर अभी मैं लिख देता हूँ लाइक जैसे मार्जिन लेफ्ट और यहाँ पे लिख देता हूँ मैं फोर्टी परसेंट। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये स्टार को क्या बोलते हैं, यूनिवर्सल। यूनिवर्सल मतलब पूरा पेज। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो क्या करेगा, पूरे पेज के ऊपर मार्जिन लेफ्ट फोर्टी अप्लाई कर देगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेव करते हैं, अभी इसको हम लोग रन करते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो यहाँ पे इतनी बड़ी जगह छूटी हुई। ठीक है, तो वो किसकी वजह से, मार्जिन की वजह से, और मार्जिन तो सबके ऊपर वो अप्लाई हो गया है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से आपको जो सी एस एस पूरे सभी एलिमेंट्स के ऊपर अप्लाई करना है तो उस केस में हम लोग क्या यूज़ करेंगे, स्टार। ठीक है फ्रेंड्स, तो ज़्यादातर जो स्टार है ये जनरली ज़्यादा हम लोग यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि वो पूरे पेज पे इफेक्ट करता है। ठीक है फ्रेंड्स, जनरली इसका यूज़ हम लोग कर सकते हैं, लाइक जैसे मैं आपको दिखाता हूँ margin zero P X, save करते हैं और फ्रेंड्स आप अभी देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, और अभी ये जो हेलो वर्ल्ड है यहाँ पे पूरे पेज को यहाँ पे वो थोड़ी भी जगह नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप कोई भी वेबसाइट देख लो तो जनरली यहाँ पे जगह नहीं होती है हेडर के अंदर। ठीक है फ्रेंड्स, तो उस केस में हम लोग स्टार यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं फिर से इसको निकाल देता हूँ, सेव करते हैं और रन करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अभी देखो आप तो बाय डिफ़ॉल्ट पेज के अंदर थोड़ी स्पेस यहाँ पे छूट के आती। ठीक है फ्रेंड्स, तो वो स्पेस आपको निकालना है, तो उस केस में हम लोग क्या करते हैं, तो आप यूनिवर्सल जो सिलेक्टर है स्टार उसका यूज़ कर सकते हो। उसके अंदर सिंपली लिखो मार्जिन ज़ीरो पी एक्स, तो जितनी भी मार्जिन होगी पेज के अंदर वो बाय डिफ़ॉल्ट उसको ज़ीरो सेट कर देगा और कुछ आपको इस तरीके से आउटपुट दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो उस केस में हम लोग यूज़ करेंगे यूनिवर्सल सिलेक्टर। अभी नेक्स्ट देखते हैं, तो नेक्स्ट है ग्रुपिंग सिलेक्टर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ग्रुपिंग सिलेक्टर क्या चीज़ है, मैं इसको थोड़ा अनजूम कर देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हमारे जो वेब पेज है उसके अंदर मुझे क्या करना है, तो एच वन और पी ये दोनों के ऊपर मुझे सेम मार्जिन अप्लाई करना है। ठीक है फ्रेंड्स, सॉरी हम लोग एच वन को रहने देते हैं, पी और एच टू इन दोनों के ऊपर मुझे सेम मार्जिन अप्लाई करना है। तो मैं क्या करूँगा, सिंपली यहाँ पे पी और कॉमा करके एच टू और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ margin left hundred pixel, save करते हैं। तो फ्रेंड्स अभी ये क्या करेगा, जो पी टैग है और जो एच टू टैग है दोनों के ऊपर मार्जिन लेफ्ट हंड्रेड पिक्सल अप्लाई कर देगा। सेव करते हैं, रन करते हैं। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो जो हमारा पी टैग है और जो एच टू टैग है दोनों के ऊपर मार्जिन लेफ्ट अप्लाई हो गई है। तो इसी तरीके से अगर आपको जो एलिमेंट्स है, मतलब HTML elements है, उनका अगर ग्रुप बनाना होगा तो इस तरीके से आप ग्रुप भी बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपली आपको क्या करना है, तो कॉमा करके सिलेक्टर। ठीक है फ्रेंड्स, उसी तरीके से अगर आपके पेज के अंदर कोई क्लास होगा तो वो क्लास का नाम भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपका एंकर टैग होगा वो भी आप लिख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, एच फोर टैग होगा तो वो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप एक ही जो सी एस एस है, ये जो सी एस एस है इसके अंदर आप जो भी सी एस एस लिखो, ठीक है फ्रेंड्स, तो वो आपको इन सारे टैग पे अप्लाई करना है, तो आप इस तरीके से कॉमा देके डिवाइड कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, ग्रुप सिलेक्टर। ठीक है फ्रेंड्स, अभी हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। तो फ्रेंड नेक्स्ट है कॉम्बिनेटर सिलेक्टर। तो इसके अंदर अभी हम लोग क्या करते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कॉम्बिनेटर सिलेक्टर की यूज़ करते हैं। तो अभी मैं यहाँ पे एक डिव बना देता हूँ और उसके अंदर एक पी टैग है और इसके अंदर मैं लिख देता हूँ this is my online mobile shop. ठीक है फ्रेंड्स, और इसके अंदर ये जो मोबाइल है उसको मुझे थोड़ा अलग डिज़ाइन करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको मैं एक स्पान टैग के अंदर फ़िलहाल लिख देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी देखो मैं क्या करता हूँ, अभी मैं मेरा जो वेब पेज है उसके अंदर और भी जगह पे स्पान टैग ऑलरेडी है। ठीक है, जैसे इसके अंदर मैं लिख देता हूँ कि welcome in span tag, save करते हैं और मैं अभी यहाँ पे लिखता हूँ स्पान और इसके अंदर मैं अभी अप्लाई कर देता हूँ कलर और कलर के अंदर एक्वा सेव करते हैं और इसको रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स जो जो कलर है वो अभी मैं थोड़ा कलर चेंज कर देता हूँ, ब्लू सेव करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो स्पान है उस पर भी ब्लू कलर अप्लाई हो रहा है और नीचे जो स्पान है वहाँ पे भी ब्लू कलर अप्लाई हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, लेकिन ऐसे हमारे वेब पेज के अंदर कंडीशंस होती है कि लाइक पर्टिकुलर ड्यू होगा उसके अंदर ही हम लोग को क्या करना है, तो वो स्पान के अंदर कलर अप्लाई करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी सिचुएशन ऐसा है कि मुझे क्या करना है, खाली इसी स्पान के अंदर मुझे ब्लू कलर अप्लाई करना है कि जो ड्यू टैग के अंदर होगा और पी टैग के अंदर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस केस में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, कॉम्बिनेटर। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहले ड्यू, फिर उसके अंदर है पी टैग, फिर उसके अंदर है स्पान टैग। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं इसको फिर से फॉर्मेट करता हूँ तो आपको अच्छे से आइडिया आएगा। सेव, तो सबसे पहले क्या है ड्यू, फिर उसके अंदर है पी, फिर उसके अंदर है स्पान। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरीके से अगर आपको रिलेशंस बनाना होगा, ठीक है, कॉम्बिनेशन बनाना होगा, तो उस केस में हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो कॉम्बिनेटर सिलेक्टर, जिसके अंदर आपको क्या यूज़ करना है, तो क्लोजिंग ब्रैकेट। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेव करो और इसको रन करते हैं। तो आप देख सकते हो कि जो ड्यू टैग है उसके अंदर जो पी है उसके अंदर जो स्पान है उसी के ऊपर अभी ब्लू कलर अप्लाई हो रहा है और इसके ऊपर अभी अप्लाई नहीं हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी आपको क्या करना है, तो इन सभी सिलेक्टर की प्रैक्टिस करनी है। ठीक है फ्रेंड्स, सिंपल सिलेक्टर, फिर क्लास सिलेक्टर, फिर आईडी सिलेक्टर, फिर यूनिवर्सल सिलेक्टर, फिर ग्रुपिंग सिलेक्टर, फिर कॉम्बिनेशन और कॉम्बिनेटर सिलेक्टर भी आप बोल सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही। तो अभी आपको क्या करना है, तो आपको प्रैक्टिस करना है और फ्रेंड्स आपके जो भी फ्रेंड्स है और फैमिली है जिसको software development में इंटरेस्ट है उनके साथ ये वीडियो आपको ज़रूर ज़रूर शेयर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, और जो बाकी बचे सिलेक्टर बचे वो आपको अभी नेक्स्ट एपिसोड में मैं आपको सिखाऊंगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। Thank you.